हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ चिकन के स्टार्टर की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जो कि बहुत ही क्रीमी, सॉफ्ट और जूसी बनकर तैयार होता है, जो है reshmi chicken malai tikka. Mouth melting, soft, juicy, बिल्कुल मुंह में घुल जाने वाला यह टिक्का बनकर तैयार होता है और बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल। तो इसे आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और देखिए ये स्टार्टर में जब आप अपने गेस्ट को खिलाएंगे तो गेस्ट कितने खुश हो जाएंगे। चलिए फ्रेंड्स, इस Reshmi Chicken Malai Tikka को बनाना कैसे है, इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसको बनाने के लिए मैंने हाफ के जी बोनलेस चिकन लिया है। बोनलेस चिकन आप थाई का या ब्रेस्ट का भी ले सकते हैं। और इसमें मैंने डाल लिया है नमक, हाफ नींबू और साथ में one tablespoon ginger garlic paste. और इसे अच्छे से मिला लेना है और आधे घंटे के लिए इसे मैरिनेट करके छोड़ देना है। ये हमारा फर्स्ट मैरिनेशन होगा। और अब हमें सेकेंड मैरिनेशन की तैयारी करना है। तो इसके लिए बिल्कुल गाढ़ी दही चाहिए। ये मैंने हाफ कप ली है और अब इसमें अमूल फ्रेश क्रीम डालना है। ये मैंने एक कप लिया है। अच्छा, दही का जो मैंने यूज़ किया है वो बिल्कुल गाढ़ी होनी चाहिए, दही में बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए। और अब हाफ टेबल स्पून काली मिर्च पाउडर, हाफ टेबल स्पून ज़ीरा powder, half tablespoon garam masala powder, साथ में आमचूर पाउडर मैंने वन टेबल स्पून डाला है। आमचूर पाउडर की जगह पे आप चाट मसाला का भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें डाल लिया है मैंने वन फोर्थ टेबल स्पून इलायची पाउडर और साथ में दो हरी मिर्च को क्रश करके इसमें डाला है। आप चाहें तो हरी मिर्च का पेस्ट भी ऐड कर सकते हैं। और अब क्रीम, दही और इन सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। फ्रेंड्स, इस बात का ख्याल रखना है कि इस मिक्सचर में जितना दही डलेगा उससे डबल आपको क्रीम ऐड करना है, तभी ये टिक्का बिल्कुल क्रीमी और जूसी बनकर तैयार होगा। और अब इसमें हमें मैरिनेट किया हुआ चिकन ऐड कर लेना है। और अब ये जो फर्स्ट मैरिनेशन वाला चिकन है इसे इस मिक्सचर में अच्छे से मिला लेना है और कम से कम इसे दो घंटे के लिए मैरिनेट करने के लिए छोड़ देना है। इसे फ्रिज में आप डाल के छोड़ दें और अगर आपके पास टाइम है तो आप इसे तीन से चार घंटे तक भी मैरिनेट करने के लिए छोड़ सकते हैं, जिससे ये बहुत ही सॉफ्ट और जूसी बनकर तैयार होगा। इस मैरिनेशन को मैंने चार घंटे के लिए फ्रिज में डाल लिया था और ये देखिए चार घंटे के बाद ये बहुत ही अच्छे से टेंडर हो गया है। तो अब एक सीख लेनी है या इस तरह का कोई भी आपके पास स्कीवर्स है, लकड़ी का हो या फिर कोई भी हो, उसमें बस आपको इस तरह से टर्न कर कर के आपको चिकन के पीसेस को डाल लेनी है और फिर अब इसे सेक लेना है। इसको सेकने के लिए मैंने तवा का यूज़ किया है। आप इसे ग्रिल पैन पे या फ्राई पैन पे भी सेक सकते हैं। तो फ्लैट तवे को मैंने अच्छे से गर्म कर लिया है और अब एक एक करके स्क्यूअर्स इस पर डाल लिए हैं। गैस की फ्लेम मीडियम टू लो कर देनी है और तीन से चार मिनट तक इसे एक साइड सेकना है, फिर इसे फ्लिप करके दूसरे साइड सेक लेना है।
फ्रेंड्स 10 से 12 मिनट लगेंगे और चिकन अच्छे से इस तरह से सिक जाएगा, चारों तरफ से इसमें बहुत ही अच्छा सा कलर आ जाएगा। फिर आपको एक रोस्टिंग नेट लेनी है और उस पर इस चिकन को हमें हल्का सा रोस्ट कर लेना है। इस तरह से आग पे सेकने से इसमें बहुत ही अच्छा सा स्मोकी सा फ्लेवर आ जाएगा, जो कि आपको बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में मिलता है, वैसे ही इसका टेस्ट आएगा। तो थोड़ा सा गैस की फ्लेम आप मीडियम टू लो कीजिए और इस तरह से घुमा घुमा करके इसे सेक लेना है। ये reshmi chicken tikka तो तैयार हो चुका है। आप इसे प्याज, हरी चटनी और नींबू के साथ ऐसे भी सर्व कर सकते हैं, मगर इसे थोड़ा क्रीमी बनाने के लिए हम इसे हल्का सा ट्विस्ट देंगे। एक पैन लेना है, पैन को गर्म करते ही इसमें हमें एक बटर का क्यूब डालना है और बटर का क्यूब जैसे ही मेल्ट होने लगेगा हमें इसमें ये चिकन का बचा हुआ मैरिनेशन का जो मसाला था वो डाल लेना है। क्रीम और दही से जो बनाया था सेकेंड मैरिनेशन का मसाला वो डालना है और इसे एक से दो मिनट तक कुक कर लेना है। और अब इसमें हमें डाल लेना है थोड़ा चाट मसाला, हाफ टेबल स्पून चाट मसाला डाला है। और फिर इसमें अब हमें डाल लेना है अमूल फ्रेश क्रीम। तो हाफ कप के करीब मैंने इसमें अमूल फ्रेश क्रीम डाला है। फ्रेंड्स, ये reshmi chicken tikka इतना क्रीमी, इतना माउथ मेल्टिंग होता है, आप इसे जब खाएंगे तो मुंह में बिल्कुल घुल जाएगा, इतना सॉफ्ट बनकर तैयार होता है। तो क्रीम डालने के बाद एक मिनट तक बस इसे मिक्स करना है और अब जो chicken tikka तैयार करके रखा है वो इसमें डाल लेना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, chicken tikka तो मैंने तैयार करके रख लिया था। इस reshmi chicken tikka को एक एक करके हम इसमें डालेंगे और फिर इसे एक बार और टॉस करके बस सर्व कर लेना है। आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर कितना बढ़िया आ रहा है, कितना ज़बरदस्त लग रहा है देखने में। तो इसमें मैंने ऊपर से भी थोड़ा बटर डाला है ताकि इसका टेस्ट और अच्छा आ जाए। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये क्रीमी chicken tikka बनकर तैयार हो गया है। तो इसे हम गर्मा गर्म सर्व कर लेते हैं। और ये perfect mouth watering, mouth melting reshmi chicken malai tikka बनकर तैयार हो गया है फ्रेंड्स। इसे आप घर में बहुत ही आसानी से बना सकते हैं, घर की चीज़ों से बना सकते हैं। बिल्कुल restaurant style smoky creamy buttery बनकर तैयार होगा। इस reshmi chicken malai tikka को आप अपने गेस्ट के सामने सर्व कीजिए या फैमिली मेम्बर के सामने सर्व कीजिए। एक बार वो ज़रूर पूछेंगे कि इसे कहाँ से मंगवाया है, कहाँ से ऑर्डर किया है। तो फ्रेंड्स, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल ये रेसिपी है, एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताइए कि आपका ये chicken malai tikka कैसा बना। अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे इस रेसिपी को एक लाइक they दीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है तो बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं हम आपसे एक नई रेसिपी के साथ।